आप हर साल सुबह सुबह उठकर गणतंत्र दिवस की परेड देखते हैं, आपको उस पर बहुत गर्व भी होता है और उस परेड में विभिन्न राज्यों की झांकियाँ भी आपको देखने को मिलती हैं। इस परेड में राज्यों की झांकियों को शामिल करने के पीछे मूल विचार यह था कि भारत की अनेकता में एकता की तस्वीर दुनिया के सामने पेश की जाए, क्योंकि हर राज्य की अपनी अपनी उपलब्धियाँ होती हैं, वहाँ की अपनी एक भाषा होती है, वहाँ के अपने संस्कार होते हैं, अपनी कल्चर होती है, अपना इतिहास होता है और ये सारी बातें एक भारतीयता को दर्शाती हैं। लेकिन अब राज्यों की इन झांकियों पर भी राजनीति होने लगी है। अब इन झांकियों में एकता नहीं दिखती, बल्कि अनेकता ज्यादा दिखती है। इस बार पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक चिट्ठी लिखकर इस बात पर नाराजगी जताई है कि उनके राज्यों की झांकियों को इस बार की गणतंत्र दिवस परेड में शामिल नहीं किया जा रहा है और उनका आरोप है कि विपक्षी दलों के नेता होने की वजह से मोदी सरकार उनके साथ भेदभाव कर रही है। राज्य सरकारों का इस तरह का रवैया भारत के संघीय ढांचे के लिए खतरनाक हो सकता है और हाल ही के दिनों में यह बहुत ज्यादा होने लगा है। विपक्षी दलों की राज्य सरकारें मोदी का विरोध करने के लिए अब लगभग हर महत्वपूर्ण मुद्दे पर केंद्र सरकार का विरोध करती हैं। पंजाब में प्रधानमंत्री को सुरक्षा नहीं दी जाती। बहुत सी राज्य सरकारें कोविड पर केंद्र सरकार के नियमों को खुली चुनौती देते हैं। विपक्ष के नेता हमारे ही देश में बनी वैक्सीन को भी चुनौती देते हैं। यहां तक कि चीन और पाकिस्तान के मुद्दे पर भी विपक्ष की राज्य सरकारें अब अपने ही देश की केंद्र सरकार के खिलाफ रुख अपनाने लगी हैं और इसीलिए अब भारत को बाहरी ताकतों के साथ-साथ अंदरूनी ताकतों से भी लड़ना पड़ रहा है। गणतंत्र दिवस की परेड में अपने राज्यों की झांकियाँ शामिल नहीं करने पर पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने प्रधानमंत्री मोदी को चिट्ठी लिखी है। ममता बनर्जी ने कहा है कि इस तरह के कदम से उनके राज्य के लोग नाराज हो जाएँगे, दुखी होंगे, जबकि एम के स्टालिन ने कहा है कि उनके राज्य की झांकी को हटाने से तमिलनाडु के लोगों की देशभक्ति की भावना को गहरी ठेस पहुंचेगी। इसके अलावा इस बार केरल और महाराष्ट्र की झांकियाँ भी गणतंत्र दिवस के समारोह में शामिल नहीं होंगी। इसलिए इन राज्यों का भी कहना है कि मोदी सरकार उनके साथ इसलिए भेदभाव कर रही है क्योंकि उन राज्यों में विपक्षी दलों की सरकार है। यानी अब इन झांकियों में भी आपको राजनीति दिखने लगेगी। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है जब किसी राज्य की झांकी को गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल ना किया गया हो, लेकिन जिन राज्यों में विपक्षी पार्टियों की सरकारें हैं वहाँ अब मोदी विरोध के नाम पर इस प्रक्रिया पर ही सवाल उठाए जा रहे हैं और देश के गणतंत्र दिवस समारोह पर भी अब शायद पहली बार राजनीति हो रही है। हर साल 26 जनवरी को इसलिए गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन 26 जनवरी 1950 को देश का संविधान लागू हुआ था। लेकिन इस गणतंत्र दिवस पर संघीय ढांचे को कमजोर करने वाली राजनीति हो रही है और हमारे देश की विपक्षी पार्टियां मोदी विरोध के नाम पर देश को ही कमजोर करने में जुट गई हैं। और ये एक बहुत खतरनाक ट्रेंड की शुरुआत है जिसका आज हम आपके लिए विश्लेषण करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लिखी गई उन तमाम चिट्ठियों के बारे में बताता हूं। आज बहुत सारी चिट्ठियों का दिन है, सारी चिट्ठियां मैं अपने साथ लेकर आया हूं। इनमें एक चिट्ठी ममता बनर्जी की है, दूसरी एम के स्टालिन की है और इन चिट्ठियों में क्या लिखा है मैं आज आपको बताऊंगा और देखिए इसमें क्या लिखा है। सबसे पहले हम ममता बनर्जी की चिट्ठी पढ़ते हैं। वो कह रही हैं, I have been profoundly shocked and hurt by the decision of government of India to abruptly exclude the proposed tableau of government of West Bengal from the Republic Day parade. वो कह रही हैं कि इससे पश्चिम बंगाल के लोग बहुत नाराज हैं और I may like to inform you that all the people of West Bengal are deeply pained by this attitude of the central government. फिर वो कह रही हैं कि जो फ्रीडम स्ट्रगल है, हमारी आजादी की जो लड़ाई है, उसमें तो बंगाल के जो लोग थे और बंगाल ने का जो पार्टिसिपेशन है वो बढ़ चढ़कर हमने उस पार्टिसिपेट किया है। और साथ ही वो ये भी कहती हैं कि हम नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जो योगदान रहा है उसे हम सेलिब्रेट करना चाहते हैं। The proposed tableau was commemorating the contributions of Netaji Subhash Chandra Bose and his INA on his 125th birth anniversary. तो वो कह रही हैं कि हमें यह मौका नहीं दिया गया कि हम नेताजी सुभाष चंद्र बोस की उपलब्धियों को दर्शा सकें इस झांकी के जरिए, इसलिए बंगाल के लोग, पश्चिम बंगाल के लोग आपसे बहुत नाराज हैं और हमारे साथ ये ज्यादती हो रही है। अब एम के स्टालिन भी यही लिख रहे हैं और वो कहते हैं, वो भी कह रहे हैं कि I am deeply disappointed to know that the state of Tamil Nadu has been deprived of the opportunity to participate in the ensuing Republic Day parade to be held on January 26th. और वो पूरी प्रक्रिया पर सवाल उठा रहे हैं और प्रधानमंत्री से कह रहे हैं कि आप खुद इसमें अब दखल दीजिए। वो भी यही कहते हैं कि हमारी झांकी का शामिल ना किए जाना हमारे तमिलनाडु के लोगों के जो सेंटिमेंट्स हैं, उनके इमोशंस हैं, उससे बहुत वो उन्हें ठेस पहुंचेगी। और जो कमेटी बनाई गई थी ये तय करने के लिए कि किस राज्य की झांकी आएगी किसकी नहीं आएगी, उसने हमारे साथ नाइंसाफी की है, यानी प्रक्रिया पर सवाल उठा रहे हैं। अब आप ये समझिए कि गणतंत्र दिवस की परेड में झांकियों के चयन की पूरी प्रक्रिया क्या होती है, कैसे यह तय होता है कि किस राज्य की झांकी इस बार आएगी और किसकी नहीं आएगी। सबसे पहले तो आपको यह समझना होगा कि गणतंत्र दिवस दिवस समारोह का जो आयोजक होता है वो रक्षा मंत्रालय होता है। रक्षा मंत्रालय इसका आयोजन करता है। समारोह में परेड की पूरी रूपरेखा से लेकर बाकी दूसरे सभी बड़े फैसले रक्षा मंत्रालय को लेने होते हैं। इसके अलावा झांकियों के चयन की ज़िम्मेदारी भी रक्षा मंत्रालय की ही होती है और इस प्रक्रिया की शुरुआत रक्षा मंत्रालय के एक पत्र से होती है जो केंद्र सरकार के अलग अलग मंत्रालयों, विभागों और चुनाव आयोग जैसी संस्थाओं और देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को भेजा जाता है। क्योंकि गणतंत्र दिवस की परेड में केवल राज्यों की झांकियाँ नहीं होती, इसमें अलग अलग मंत्रालय, अर्धसैनिक बल और चुनाव आयोग जैसी स्वतंत्र एजेंसियों की झांकियों का भी चयन होता है। इस पत्र में यह बताया जाता है कि इस साल के समारोह में झांकियों का मुख्य विषय क्या होगा, यानी थीम क्या होगा और किन शर्तों पर झांकियों का चयन किया जाएगा। यानी जो राज्य और मंत्रालय इन शर्तों पर खरे उतरेंगे, योग्य होंगे, जिनकी झांकियाँ क्रिएटिव होंगी और उस थीम को मैच करती होंगी और बेहतरीन होंगी, उन्हें समारोह में शामिल किया जाएगा। और यह काम एक दो हफ़्ते पहले शुरू नहीं होता, बल्कि इस समारोह से चार पाँच महीने पहले से यह प्रक्रिया शुरू हो जाती है। और इस बार की झांकियों के चयन के लिए भी रक्षा मंत्रालय ने 16 सितंबर 2021 को ही पत्र लिख दिया था, सितंबर में ही। इसलिए ये राज्य सरकारें ऐसा नहीं कह सकती कि उन्हें तैयारी का मौका नहीं मिला। दूसरी बात, किस राज्य की झांकी का प्रस्ताव स्वीकार होगा यह फैसला रक्षा मंत्रालय नहीं लेता सीधे तौर पर। यह फैसला रक्षा मंत्रालय द्वारा बनाई गई एक कमेटी लेती है, जिसमें कला, संस्कृति, चित्रकारी, मूर्तिकला, संगीत, नृत्य और वास्तुकला क्षेत्र के बड़े बड़े जाने माने एक्सपर्ट्स होते हैं। यानी यह बात स्पष्ट है कि रक्षा मंत्रालय किसी राज्य की झांकी के प्रस्ताव को खारिज नहीं करता। यह काम यह स्वतंत्र कमेटी करती है और यह परंपरा आज से नहीं, कई दशकों से ऐसे ही चली आ रही है, लेकिन इस पर कभी राजनीति नहीं हुई। झांकियों का चयन दो चरणों में होता है। पहले चरण में झांकी के स्केच और डिजाइन को परखा जाता है। तो शुरुआत में जितने राज्य होते हैं या जो भी अपना प्रपोजल भेजता है, वो पहले स्केच भेजता है और डिजाइन भेजता है, इसे परखा जाता है। अगर डिजाइन मंजूर होता है तो उसमें फिर कुछ सुधार बताए जाते हैं और उसका थ्री डी मॉडल पेश करने के लिए कहा जाता है। और फिर दूसरे चरण में ये जब ये थ्री डी मॉडल पेश किया जाता है, फिर इसे परखा जाता है और जिन राज्यों की झांकियों के मॉडल्स खरे उतरते हैं उन्हें मंजूरी मिल जाती है, बाकी प्रस्ताव रिजेक्ट हो जाते हैं। और इस बार भी ऐसा ही हुआ है। केरल, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु और महाराष्ट्र की सरकार ने झांकी के लिए जो प्रस्ताव भेजा था वो इस कमेटी ने स्वीकार नहीं किया और खारिज कर दिया। हालाँकि ये राज्य अकेले नहीं हैं जिनके प्रस्ताव खारिज हुए हैं। इस बार इस एक्सपर्ट कमेटी को अलग अलग राज्यों और केंद्रीय मंत्रालयों से छप्पन प्रस्ताव आए थे, 56, जिनमें से केवल 21 का चयन किया गया है। यानी इस बार कुल 35 झांकियों के प्रस्ताव रिजेक्ट किए गए हैं, एक के नहीं 35 के।
एक और बड़ा पॉइंट यह है कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ जब पश्चिम बंगाल ने गणतंत्र दिवस की झांकी के लिए कोई प्रस्ताव भेजा और वो खारिज हुआ है। इससे पहले भी यह होता रहा है। 2018 और 2020 में भी पश्चिम बंगाल का प्रस्ताव इसी प्रक्रिया के तहत खारिज हुआ था, लेकिन तब ममता बनर्जी ने कुछ नहीं कहा था। इसी तरह 2018 के गणतंत्र दिवस समारोह में तमिलनाडु की झांकी शामिल नहीं हुई थी क्योंकि उसका प्रस्ताव पास नहीं हुआ। बड़ी बात यह है कि 2021 में, यानी पिछले साल, इन दोनों राज्यों की झांकियाँ गणतंत्र दिवस में शामिल हुई थी और इसी प्रक्रिया के तहत बीजेपी शासन वाले राज्य हिमाचल प्रदेश की झांकी रिजेक्ट हो गई थी। तब इन राज्यों ने यह नहीं कहा था कि हिमाचल प्रदेश के साथ भेदभाव हुआ है। वो भी तब जब हिमाचल प्रदेश सरकार अपनी झांकी में मनाली में स्थित अटल टनल का प्रदर्शन करना चाहती थी, जो केंद्र सरकार के सहयोग से ही बनी है। लेकिन इसके बावजूद उस समय हिमाचल हिमाचल सरकार का प्रस्ताव रिजेक्ट हो गया। इससे यह पता चलता है कि यहाँ मुद्दा इस प्रक्रिया का है ही नहीं। पश्चिम बंगाल ने यह सवाल उस समय नहीं उठाया जब 2016 में, 17 में, 2019 में और 2021 की गणतंत्र दिवस की परेड में उसकी झांकी को शामिल किया गया था। इसी तरह तमिलनाडु की झांकी भी 2016, 17, 2019, 2020 और 2021 की परेड में शामिल हुई है और तब भी नरेंद्र मोदी ही देश के प्रधानमंत्री थे। पिछले 20 वर्षों में जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, असम और छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों की झांकियों को सबसे ज्यादा गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होने का मौका मिला है और इसका एकमात्र कारण यह है कि उनकी झांकियाँ निर्धारित मानकों पर खरी उतरती रही हैं। लेकिन इस बार जिन राज्यों में विपक्षी पार्टियों की सरकारें हैं वो इसे अपने साथ भेदभाव बता रही हैं, जिसका जवाब रक्षा मंत्री Rajnath Singh ने आज अपनी एक और चिट्ठी के जरिए दिया है और वो चिट्ठी भी मैं आज अपने साथ लाया हूँ, वो चिट्ठी भी आपको पढ़कर बताता हूँ। उन्होंने ममता बनर्जी को चिट्ठी लिखी है और उन्होंने ये लिखा है कि आप जो कह रही हैं कि Netaji Subhash Chandra Bose को आप फीचर करना चाहती थी, लेकिन उसके लिए नेताजी इसी भावना को सर्वोपरि रखते हुए माननीय प्रधानमंत्री जी ने नेताजी के जन्म दिवस 23 जनवरी के दिन को पराक्रम दिवस के रूप में घोषित किया है और अब से हर बार गणतंत्र दिवस की शुरुआती की, की शुरुआत नेताजी के जन्म दिवस 23 जनवरी से शुरू होकर 30 जनवरी को इसका समापन होगा। और वो ये भी लिख रहे हैं कि हमारी जो चयन प्रक्रिया है वो बिल्कुल सही है और इसी प्रक्रिया के तहत पश्चिम बंगाल राज्य की झांकी ने 2016, 17, 19 और 21 में भी इस परेड में हिस्सा लिया है। मैं आपकी भावनाओं का सम्मान करता हूँ, इसलिए आपको व्यक्तिगत रूप से जानकारी देना चाहता हूँ कि इस बार 29 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रस्ताव में से सिर्फ 12 को मंजूरी मिली है। सोचिए, 29 में से 12 को मंजूरी मिली है। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि उनकी जो सरकार है वो Netaji Subhash Chandra Bose के नेतृत्व में बनी भारत की निर्वासित सरकार की 75वीं वर्षगांठ 2018 में भव्य रूप से मना चुकी है और उन्होंने गणतंत्र दिवस की परेड में आजाद हिंद फौज के जीवित सेनानियों को शामिल करके उन्हें सम्मानित भी किया था। और तो वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि Netaji Subhash Chandra Bose का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो के लिए आपने नहीं लिया हुआ, केंद्र सरकार तो पहले से ही उन्हें बहुत सम्मान कर रही है, आपने जितना सम्मान नहीं किया उतना केंद्र सरकार कर चुकी है। ये Rajnath Singh ने उन्हें बताने की कोशिश की है। और इसी तरह Rajnath Singh ने एम के स्टालिन को भी चिट्ठी लिखी है और उन्हें भी यह बताया है, पूरी प्रक्रिया उन्होंने समझाई है और कहा है कि आपके साथ कोई ज्यादती नहीं हुई है। आज इस मुद्दे पर बहुत सारी राजनीतिक प्रतिक्रियाएं आई हैं, आपको आज वो भी सुननी चाहिए। लेकिन आप ये सब सुनने से पहले ये सोचिए कि ये गणतंत्र दिवस की जो परेड होती है हमारे देश में, अभी तक ये बड़ी शुद्ध थी, इस पर कोई राजनीति नहीं होती थी। ये एक ऐसा दिन होता है, कम से कम साल का एक दिन, जब हम वाकई में ये सोचते हैं कि हमारा पूरा देश एक है। इन झांकियों को हम देखते हैं तो हमें अनेकता में एकता का विचार हमारे सामने आता है, अपने देश पर हमें गर्व होता है। लेकिन इस बार इस मुद्दे पर भी राजनीति शुरू हो गई है।
ये पूरा दिल्ली जो कर रहे हैं ये बंगाल का अपमान है, Netaji Subhash Chandra Bose का अपमान है। हमारा जो बंगाल गवर्नमेंट का जो टैब, उसका थीम Netaji Subhash Chandra Bose था और central government ने वो रिफ्यूज कर दिया। वो, वो जो कर रहे हैं वो Politics कर रहे हैं, चीप Politics कर रहे हैं। उनका सामने जो इलेक्शन है दो, वो, वही स्टेट से वो टैबलो ले रहे हैं और जो बीजेपी का खिलाफ है उसका हैरास कर रहे हैं।
I give a warning to the political leadership. Stop this divisive politics. If you really want to honor Subhash Bose, you cannot honor Subhash Bose by opposing his ideology. You have to imbibe his ideology. You have to implement his ideology. Then only you can respect the leader. So let us come, unite. And I hope Narendra Modi ji is an inclusive leader. He will rise above politics and unite the nation, unite all communities as Bharatiyas.
असल में यह मुद्दा गणतंत्र दिवस में इन राज्यों की झांकियों के शामिल होने का है ही नहीं। यह मुद्दा है मोदी के विरोध का, यह मुद्दा है मोदी पर आरोप लगाने का। जिन राज्यों में विपक्षी दलों की सरकारें हैं वो हर मुद्दे पर, हर बात पर मोदी विरोध का तरीका ढूंढती हैं और मोदी विरोध के नाम पर देश के संघीय ढांचे को भी अब कमजोर करने की कोशिश हो रही है। आज हो सकता है आपको ये खबर छोटी लग रही हो, लेकिन आगे चलकर आप समझ पाएंगे कि इससे कैसे भारत का संघीय ढांचा जो है वो कमजोर हो सकता है। ये खतरनाक खबर है। उदाहरण के लिए भारत सरकार अगर टेस्ला कंपनी के मालिक और बड़े उद्योगपतियों में से एक इलॉन मस्क के लिए इंपोर्ट ड्यूटी पर रियायत नहीं देती, तो हमारे ही देश की विपक्षी पार्टियाँ और राज्य सरकारें सिर्फ मोदी का विरोध करने के लिए टेस्ला को अपने राज्य में अपना प्लांट लगाने के लिए आमंत्रित करती हैं। अगर मोदी विरोध कर रहे हैं तो वो रेड कारपेट वेलकम देती हैं। अगर भारत सरकार का स्टैंड चीन की किसी नीति के खिलाफ है तो ये विपक्षी पार्टियाँ मोदी विरोध के नाम पर चीन का भी इनडायरेक्टली समर्थन करने लगती हैं। अगर मोदी सरकार जम्मू कश्मीर पर पाकिस्तान को कोई कड़ा संदेश देती है तो यही पार्टियाँ पाकिस्तान के साथ जाकर खड़ी हो जाती हैं और फिर उसकी भाषा बोलने लगती हैं। यानी मोदी विरोध के चक्कर में इन विपक्षी पार्टियों ने देश के संघीय ढांचे को एक बड़े खतरे की तरफ धकेल दिया है और हमें लगता है ये खतरनाक ट्रेंड की शुरुआत है और इसकी पूरी झांकी आपको भविष्य में देखने को मिल सकती है। एक और बात, ये सारे वो राज्य हैं जहाँ विपक्षी पार्टियों की सरकारें हैं, जहाँ केंद्रीय जाँच एजेंसियों के लिए अलग-अलग नियम बना दिए गए हैं। आज इस देश की सबसे बड़ी जाँच एजेंसियाँ या जैसे सीबीआई, ईडी, अपने ही देश के आठ राज्यों में वहाँ की सरकारों की अनुमति के बिना घुस नहीं सकती। और ये राज्य हैं छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, झारखंड, पंजाब, राजस्थान, केरल और पश्चिम बंगाल। इन सभी राज्यों में विपक्षी पार्टियों की सरकारें हैं, यानी ये केंद्रीय जाँच एजेंसियों को अपने यहाँ आने नहीं देंगे, लेकिन इन्हें देश के गणतंत्र दिवस समारोह की परेड में अपना स्लॉट पक्का करना है और अगर इनकी झांकी नियमों के आधार पर खारिज होगी तो ये भेदभाव का आरोप लगाएँगे। पंजाब में देश के प्रधानमंत्री को सुरक्षा नहीं दी जाती, लेकिन झांकी में ये विपक्षी पार्टियाँ अपने अधिकारों की बात करते हैं। भारत के संघीय ढांचे के खिलाफ इन दलों की राज्य सरकारों ने जिस खतरनाक ट्रेंड की शुरुआत की है, उसे देखकर लगता है कि भविष्य में इन राज्यों में कुछ भी हो सकता है। भविष्य में कोई विपक्षी राज्य गणतंत्र दिवस समारोह का बहिष्कार भी कर सकता है। अभी तक तो ऐसा हुआ नहीं है, लेकिन क्या क्या भरोसा अगले साल कुछ सरकारें ऐसी आ जाएँ, राज्य सरकारें जो कहें कि हम तो अब गणतंत्र दिवस का ही बहिष्कार कर देंगे, ये ऐलान कर दें कि वो परेड में अपने राज्य की झांकी के लिए अपने राज्य की झांकी भेजेंगे ही नहीं। यह भी हो सकता है इन राज्यों में जाने के लिए दूसरे राज्यों के लोगों को शायद वीजा लेना पड़े, ऐसी स्थिति आ जाए। आज आपको ये कोरी कल्पना लग सकती है, लेकिन जो मौजूदा स्थिति है उससे ऐसा हो भी सकता है। आज बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जहाँ राज्य सरकारें केंद्र सरकार और खासतौर पर प्रधानमंत्री मोदी का विरोध करती हैं। कौन कौन से हैं देखिए, कोविड पर क्या नीति होगी, इस पर केंद्र सरकार का विरोध होता है। लॉकडाउन पर क्या नीति होगी, ये अपने केंद्र सरकार की नीतियों का विरोध करते हैं। वैक्सीन पर भारत सरकार के दिशा निर्देशों का राज्य बहुत बार पालन नहीं करते, अपने ही देश में बसी बनी वैक्सीन पर सवाल उठाते हैं। चीन के मुद्दे पर आप देख लीजिए, विपक्षी दल अपनी ही सरकार के खिलाफ हो जाते हैं। पाकिस्तान के मुद्दे पर भी यही होता है और मोदी विरोध के लिए ये दल आतंकवाद पर भी केंद्र सरकार का विरोध करते हैं, केंद्रीय एजेंसियों के अधिकारों पर सवाल उठाते हैं। यहां तक कि बीएसएफ के अधिकार क्षेत्र पर भी कई राज्य सरकारों को आपत्ति होती है, जबकि बीएसएफ तो राजनीति से ऊपर है। यानी ये सरकारें भारत सरकार के किसी आदेश को तो मानेंगी नहीं, लेकिन उन्हें गणतंत्र दिवस के परेड में अपनी पूरी हिस्सेदारी चाहिए और अगर ऐसा नहीं होगा तो वो इसे राजनीति का रूप देने लगेंगी।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.